हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Jyotiraj. Welcome back to Educational Bhaiya. आज की वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं agriculture चैप्टर को, एंड इस चैप्टर को मैं और सुधांशु मिलकर बहुत ही अच्छे से पढ़ाने वाले हैं, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर से देखना। देखो, तुम सबको पता है agriculture का मतलब होता है खेती बाड़ी करना, और जो इंडिया है ना वो agriculture पे हेवीली डिपेंडेंट है, क्योंकि इंडिया का ऑलमोस्ट 2/3 पॉपुलेशन agriculture में इंगेज्ड है। अब देखो, जब तुम agriculture का नाम सुनते होगे तब तुम्हारे दिमाग में फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स आते होंगे, लेकिन उसके अलावा agriculture के माध्यम से बहुत सारे रॉ मटेरियल्स भी प्रोड्यूस किए जाते हैं, जैसे कि टी, कॉफी, स्पाइसेस वगैरह वगैरह। लेकिन देखो, agriculture कल्टीवेशन करने का जो मेथड होता है ना वो अलग अलग जगह पे अलग अलग टाइप का होता है। अगर हम लोग सारे टाइप्स को एक्सप्लेन करने लगेंगे तो वो बहुत ज्यादा लेंदी हो जाएगा। लेकिन फिर भी अगर हम लोग फिजिकल एनवायरनमेंट, टेक्नोलॉजिकल और सोशियो कल्चर प्रैक्टिस को देखकर agriculture मेथड्स को डिवाइड करेंगे तो उसके तीन ही टाइप्स निकलेंगे। मतलब बेसिकली फार्मिंग के तीन ही टाइप्स होते हैं। पहला है प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग, दूसरा है इंटेंसिव सबसिस्टेंस फार्मिंग और तीसरा होता है कॉमर्शियल फार्मिंग। चलो तीनों को अच्छे से पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग क्या होता है। तो इस फार्मिंग मेथड में एक बहुत ही छोटे से लैंड में प्रिमिटिव टूल्स का यूज करके फार्मिंग किया जाता है। प्रिमिटिव टूल्स जैसे कि डो, डिगिंग स्टिक्स वगैरह वगैरह। और इसमें ज्यादातर फार्मिंग में फैमिली मेंबर्स ही इन्वॉल्व होते हैं या फिर कभी कभार कम्युनिटी लेबर्स भी इन्वॉल्व होते हैं। देखो, प्रिमिटिव का मतलब ही होता है पुराने टाइप से। तो प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग में जो फार्मिंग किया जाता है, जो agriculture किया जाता है, उसमें पुराने जमाने के मेथड्स को यूज किया जाता है। उसमें कोई हेवी मशीन्स, पेस्टिसाइड्स वगैरह का यूज नहीं किया जाता है। और इस तरह की जो फार्मिंग होती है वो हेवीली रेन पे डिपेंडेंट होती है और सॉइल की फर्टिलिटी के लिए भी नेचुरल प्रोसेस को ही फॉलो किया जाता है। जैसे कि अगर सॉइल की फर्टिलिटी कम हो रही है तो फिर slash and burn agriculture method को यूज किया जाता है। तुम अगर कभी गांव गए होगे तो तुमने देखा ही होगा कि खेत में आग लगा दिया जाता है। अब तुम्हें लग रहा होगा कि ये क्या नॉनसेंस चीज है, लेकिन इससे सॉइल की जो फर्टिलिटी होती है ना वो रिगेन हो जाती है। भले ये पुराने जमाने का मेथड है लेकिन काफी यूजफुल है। इस मेथड से तुम्हें बार बार पेस्टिसाइड्स को नहीं डालना पड़ेगा, ज्यादा केमिकल्स का यूज नहीं करना पड़ेगा। फार्मर्स जो होते हैं ना वो स्मॉल पैच ऑफ लैंड में आग लगा देते हैं, जिससे सॉइल की फर्टिलिटी रिगेन हो जाती है एंड फिर वहां पे वापस से agriculture किया जाता है और इससे फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स का यूज कम होता है। अब देखो, प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग का अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग नाम है, तुम स्क्रीन में देख पा रहे होगे। जैसे कि मध्य प्रदेश में दैया, आंध्र प्रदेश में पोडू पेंडा, झारखंड में कुरवा और अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग नाम दिए गए हैं। और फिर तुम ये दूसरे चार्ट में देख सकते हो कि अलग अलग कंट्री में भी इसके अलग अलग नाम है। मतलब अलग अलग कंट्रीज में भी प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग का यूज किया जाता है। और तुम देख ही सकते हो जैसे मैक्सिको में इसका नाम मिल्पा दिया गया है, ब्राजील में रोको दिया गया है, वियतनाम में रे और अलग अलग देशों में अलग अलग नाम दिए गए हैं। देखो एक मार्क्स के क्वेश्चन में आ सकते हैं तो तुम लोग एक बार इस चार्ट को जरूर देख लेना। वैसे इस तरह के फार्मिंग को मेनली ट्राइबल्स लोग ही फॉलो करते हैं रिमोट एरिया में या फिर फॉरेस्ट एरिया में, और इस फार्मिंग के जरिए ज्यादातर रूट क्रॉप्स ही प्रोड्यूस किए जाते हैं। अब हम लोग जल्दी से इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग को देख लेते हैं कि इसमें क्या होता है। ये बहुत ही ज्यादा ईजी है। इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग का यूज हाई पॉपुलेशन वाले एरिया में किया जाता है। इस फार्मिंग के जरिए स्मॉल पैच ऑफ लैंड में ज्यादातर प्रोडक्शन किया जाता है। Intensive subsistence farming small patch of land में किया जाता है and small patch of land में ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन किया जाता है। और अगर ज्यादा प्रोडक्शन करना है तो उसमें बहुत सारा बायोकेमिकल्स का यूज किया जाता है और इरिगेशन भी हायर अमाउंट में किया जाता है, मतलब पानी भी बहुत ज्यादा अमाउंट में पटाया जाता है, जिसके कारण वाटर कंजप्शन भी बहुत ज्यादा हो जाता है। हालांकि अगर इसे प्रिमिटिव फार्मिंग से कंपेयर करें तो इंटेंसिव फार्मिंग के पर हेक्टेयर में जितना क्रॉप ग्रो किया जाता है ना, वो प्रिमिटिव फार्मिंग से कई ज्यादा होता है। अब हम लोग देख लेते हैं हमारे तीसरे फार्मिंग टाइप को, जो कि है कॉमर्शियल फार्मिंग। अब देखो इसके नाम से ही तुम्हें पता चल रहा होगा कि ये फार्मिंग बिजनेस पर्पसेस के लिए किया जाता है, कॉमर्शियल पर्पसेस के लिए किया जाता है। और अगर कोई भी चीज कॉमर्शियल पर्पस के लिए किया जाएगा तो उसके लिए बहुत बड़ा लैंड का रिक्वायरमेंट होगा एंड ऑफ कोर्स बहुत सारे बायोकेमिकल्स भी यूज होंगे, पेस्टिसाइड्स और फर्टिलाइजर्स का बहुत ही ज्यादा हाई मात्रा में यूज किया जाएगा। और ऐसे प्लांट्स को उगाने के लिए HYV seeds का यूज किया जाता है। HYV seeds का फुल फॉर्म होता है हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स। इसे याद रखना, वन मार्कर क्वेश्चन में आ सकता है। अब चलो तुम्हें एक एग्जांपल बताता हूं। जो राइस होता है ना, जो चावल होता है जो तुम लोग खाते हो, वो पंजाब और हरियाणा में कॉमर्शियल क्रॉप है, क्योंकि वहां पे बहुत ही बड़े बड़े लैंड में इसे उगाया जाता है और इसमें बहुत सारे फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स का यूज किया जाता है। हालांकि वहीं ये जो राइस है, ये जो चावल है, ये उड़ीसा में ये इंटेंसिव सब्सिस्टेंस क्रॉप है, मतलब इसे उगाया तो जाता है लेकिन इतने हाई अमाउंट में नहीं उगाया जाता है। ये बस एग्जाम्पल था, अगर एग्जामिनर चाहे तो वन मार्कर क्वेश्चन में इसे दे सकता है। तो देखो हमने तीन टाइप ऑफ फार्मिंग तो समझ लिया, लेकिन इसके अलावा एक और टाइप ऑफ फार्मिंग होता है जिसे हम लोग प्लांटेशन कहते हैं। लेकिन देखो ये कोई फोर्थ टाइप ऑफ फार्मिंग नहीं है, ये कॉमर्शियल फार्मिंग के अंदर ही आता है। लेकिन प्लांटेशन में कोई पर्टिकुलर क्रॉप नहीं उगाया जाता है, इसमें रॉ मटेरियल उगाया जाता है जिसे बाद में इंडस्ट्रीज में भेजा जाता है, फैक्ट्रीज में भेजा जाता है, जहां पे फाइनल प्रोडक्ट बनता है। इसके एग्जाम्पल्स हो गए tea, coffee, rubber, sugar cane या फिर बनाना एक्सेट्रा। तो देखो प्लांटेशन कैसे किया जाता है, एक सिंगल क्रॉप होता है जिसे बहुत ही बड़े लार्ज एरिया में ग्रो किया जाता है। जैसे इतना तो तुम्हें पता ही होगा कि जो टी है ना, जो चाय के पत्ते होते हैं, वो असम में बहुत ही लार्ज मात्रा में ग्रो किए जाते हैं, और वहीं पे जो कॉफी है वो कर्नाटका में बहुत ही लार्ज अमाउंट में, बहुत ही लार्ज एरिया में ग्रो किए जाते हैं। अब देखो प्लांटेशन agriculture में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होता है, वो होता है ट्रांसपोर्टेशन और वो इंडस्ट्रीज के कितने पास है। क्योंकि अगर किसी एरिया में प्लांटेशन किया जा रहा है और वहां पे ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा नहीं है और आसपास में उसका इंडस्ट्री भी नहीं है, तो उसे लाने ले जाने में ही बहुत ज्यादा खर्चा हो जाएगा।
और इससे ज़्यादा प्रॉफिट भी नहीं निकल पाएगा। और तुम्हें तो पता ही होगा कि जो प्लांटेशन होता है ना वो कैपिटल इंटेंसिव फार्मिंग होता है, मतलब इसमें बहुत ज़्यादा पैसा खर्चा होता है और हाँ उतना ही मोटा मुनाफा भी होता है।
देखो कौन से क्रॉप को किस सीजन में उगाया जा रहा है उस बेसिस पे क्रॉप्स को तीन भागों में डिवाइड किया गया है। पहला राबी क्रॉप, दूसरा खारिफ क्रॉप और तीसरा जैद क्रॉप। एग्जाम्स में तुम्हें इन तीनों टाइप के क्रॉप्स के बीच में डिफरेंस लिखना आ सकता है, तो तुम्हें इन तीनों क्रॉप्स के बीच के डिफरेंस को चार बेसिस पे लिखना है। पहला तो ये कि उस क्रॉप का सोइंग टाइम क्या है, मतलब उस फसल को कब बोया जाता है। दूसरा, उस क्रॉप का हार्वेस्टिंग टाइम क्या है, यानी कि उस फसल को कब काटा जाता है। तीसरा, रीजन एंड प्लेसेस, मतलब इस क्रॉप को कौन से रीजन में उगाया जाता है, मतलब कंट्री के कौन कौन से स्टेट्स में उगाया जाता है। और चौथा, उस पर्टिकुलर क्रॉप के कुछ एग्जाम्पल्स देने हैं। इतने पॉइंट्स काफ़ी होंगे तुम्हारे फुल नंबर सिक्योर करने के लिए। अब एक एक करके तीनों टाइप के क्रॉप्स को अलग अलग बेसिस पे समझने की कोशिश करते हैं। तो रबी क्रॉप का जो सोइंग टाइम होता है वो अक्टूबर से दिसंबर के बीच में होता है, यानी कि विंटर सीजन में इस क्रॉप को बोया जाता है। और इस क्रॉप का जो हार्वेस्टिंग टाइम होता है वो अप्रैल से जून के बीच में होता है, यानी कि समर सीजन में इन क्रॉप्स को काट लिया जाता है। रबी क्रॉप्स को हमारे कंट्री में पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, यूपी और उत्तराखंड जैसे स्टेट्स में उगाया जाता है। रबी क्रॉप्स के कुछ एग्जाम्पल्स हैं वीट, बार्ले, पीस, ग्राम और मस्टर्ड। वहीं खारिफ क्रॉप को जून से जुलाई के बीच में, यानी कि जब मानसून का शुरुआत होता है उस समय पे बोया जाता है। उसका हार्वेस्टिंग टाइम होता है सितंबर और अक्टूबर, यानी कि ऑलमोस्ट जब मानसून खत्म ही होने वाला होता है तब इन क्रॉप्स को हार्वेस्ट कर लिया जाता है, यानी कि इन क्रॉप्स को काट लिया जाता है। और kharif crops mostly Assam, West Bengal, Odisha, Tamil Nadu और केरला जैसे स्टेट्स में उगाए जाते हैं। खारिफ क्रॉप्स के एग्जाम्पल्स हैं पैडी यानी कि राइस, मेज, ज्वार, मूंग, उड़द, जूट, ग्राउंडनट और सोयाबीन। और वहीं जैद क्रॉप्स को समर सीजन में उगाया जाता है, यानी कि रबी क्रॉप और खारिफ क्रॉप इन दोनों के बीच में जो टाइम बचता है उस बीच में जैद क्रॉप्स को उगाया जाता है। और जैद क्रॉप्स का कोई फिक्स्ड हार्वेस्टिंग टाइम नहीं होता है, क्योंकि शुगर केन जैसे जो क्रॉप्स होते हैं उसे ऑलमोस्ट एक साल लगते हैं ग्रो करने में। और जैद क्रॉप्स को किसी एक पर्टिकुलर स्टेट में नहीं उगाया जाता है, ये ऑलमोस्ट पूरे इंडिया में पाए जा सकते हैं। जैद क्रॉप्स के कुछ एग्जाम्पल्स होंगे watermelon, cucumber, vegetables, sugar cane और musk melon. Types of crops. अब हम जान लेते हैं कि क्रॉप्स के क्या क्या टाइप्स होते हैं। तो क्रॉप्स को बेसिकली तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। पहला मेजर क्रॉप, दूसरा फूड क्रॉप और तीसरा non food crop. Major crop क्या होता है? तो मेजर क्रॉप के अंदर जितने भी ग्रेन्स वाले फूड होते हैं जैसे कि राइस, वीट, मिलेट्स, मेज, ये सारे मेजर फूड क्रॉप्स के अंडर आते हैं और इन्हें मेजर फूड क्रॉप्स इसलिए बोला जाता है कि ये सबसे ज़्यादा कंज्यूम होने वाले फूड क्रॉप्स हैं। हमारे कंट्री में ये मोस्टली लोगों के डाइट का हिस्सा है। दूसरा कैटेगरी जो है फूड क्रॉप, उसमें नॉन ग्रेन्स वाले फूड होते हैं, जैसे कि शुगर केन हो गया, ऑयल सीड्स हो गए, टी और कॉफ़ी हो गया, ये सारे फूड क्रॉप्स के अंदर आते हैं। तो जो तीसरा कैटेगरी है नॉन फूड क्रॉप्स का, उसमें ऐसे क्रॉप्स आते हैं जिन्हें हम कंज्यूम नहीं कर सकते, यानी कि जिन्हें हम नहीं खा सकते हैं। मोस्टली कमर्शियल टाइप्स के क्रॉप्स होते हैं, जैसे कि रबर हो गया और फाइबर क्रॉप्स हो गए जैसे कि जूट और कॉटन, ये सारे नॉन फूड क्रॉप्स के अंदर में आते हैं। अभी हमने क्रॉप्स के जो तीन कैटेगरीज को देखा, इन तीनों कैटेगरीज को हम एक एक करके डिटेल में समझेंगे। तो हम पहले पढ़ते हैं मेजर क्रॉप्स के बारे में। मेजर फूड क्रॉप में जो सबसे पहला और सबसे फेमस क्रॉप आता है वो है राइस। और राइस जो है वो हमारी कंट्री का स्टेपल फूड है, यानी कि हमारे पूरे कंट्री के हर एक कोने में सबसे ज़्यादा लोग राइस ही कंज्यूम करते हैं। तुमने शायद ही कोई ऐसा घर देखा होगा जिसमें राइस का कंजम्पशन नहीं होता है। और हमारा कंट्री इंडिया जो है ये पूरे वर्ल्ड में राइस का सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। राइस जो है ये खरीफ क्रॉप की कैटेगरी में आता है और इसे हाईएस्ट टेम्परेचर चाहिए होता है ग्रो करने के लिए, जो कि अबव 25 डिग्री सेल्सियस। और इसे रेन भी चाहिए होता है हाई क्वांटिटी में। जिन एरियाज में एनुअली 100 सेंटीमीटर या उससे ज़्यादा रेन होता है, सिर्फ उन्हीं एरियाज में राइस को उगाया जाता है। और हमारा कंट्री राइस ग्रोथ के लिए सारे कंडीशंस को सेटिस्फाई करता है। और हमारे कंट्री के जिन एरियाज में अच्छा रेनफॉल नहीं होता है उन एरियाज में भी राइस को उगाया जाता है, क्योंकि वहाँ अच्छा इरिगेशन सिस्टम है। और हमारे कंट्री में राइस सबसे ज़्यादा यूपी, पंजाब, हरियाणा, कुछ कोस्टल रीजन्स, मोस्टली नॉर्थ और नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट्स में उगाए जाते हैं। यहाँ पे राइस का कहानी खत्म होता है। अब हम वीट की तरफ बढ़ते हैं। राइस के बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट क्रॉप है वो है वीट। और वीट जो है वो हमारी कंट्री के नॉर्थ और नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट के फूड का सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा है। वीट को उगाने के लिए एक कूल क्लाइमेटिक कंडीशन चाहिए होता है और साथ ही साथ जब वीट के पकने का टाइम आता है, यानी कि जब वीट का हार्वेस्टिंग सीजन नज़दीक होता है, तो उसे अच्छा सनलाइट भी चाहिए होता है। और वीट को उगाने के लिए annually 50 to 75 centimetre of rain annually required होता है। और वीट को हमारे कंट्री में mostly Ganga Sutlej plains, north west, black soil वाले रीजन, यूपी, बिहार और राजस्थान जैसे रीजन्स में उगाया जाता है। अब बात कर लेते हैं मिलेट्स के बारे में। तो बहुत सारे ग्रेन्स को मिला करके एक कैटेगरी बनती है, उसी को हम मिलेट्स बोलते हैं। हमारी कंट्री में जो मेजर सबसे ज्यादा ग्रो होने वाले मिलेट्स हैं वो है ज्वार, बाजरा और रागी। ज्वार जो है वो हमारी कंट्री के जो मॉइस्ट वाले एरियाज होते हैं, यानी कि जिन एरियाज में हाई ह्यूमिडिटी होती है उन एरियाज में उगाया जाता है। ज्वार को उगाने के लिए ज़्यादा इरिगेशन की भी ज़रूरत पड़ती है। और ज्वार के अंदर बहुत से मिनरल्स भी होते हैं जो हमारे बॉडी के लिए फ़ायदेमंद है, जैसे कि आयरन और कैल्शियम। और ज्वार जो है वो हमारी कंट्री में राइस और वीट के बाद तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट फूड क्रॉप है। और ज्वार को हमारे कंट्री में मोस्टली महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश में ग्रो किया जाता है। बात करें बाजरा की, तो बाजरा को सैंडी और शैलो ब्लैक सॉइल वाले रीजन में उगाया जाता है, जैसे कि राजस्थान, यूपी, महाराष्ट्र, गुजरात और हरियाणा। और अगर बात करें रागी की, तो इसे ड्राई रीजन्स में ज़्यादा उगाया जाता है, रागी जो है वो रेड ब्लैक सॉइल, सैंडी और लोमी सॉइल में काफ़ी अच्छा ग्रो होता है। हमारे कंट्री के कुछ एरियाज जहाँ रागी उगाए जाते हैं वह है कर्नाटका, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, उत्तराखंड और सिक्किम। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले फूड क्रॉप की तरफ जो कि है मेज़। मेज़ बहुत ही एक अच्छा फूड क्रॉप है जो कि फूड और फॉडर दोनों के लिए एक अच्छा क्रॉप है। फूड और फॉडर यानी फूड मतलब हम इंसानों के खाने के लिए और फॉडर यानी कि जानवरों के खाने के लिए भी एक अच्छा क्रॉप है। मेज़ जो है वो खारिफ क्रॉप्स की कैटेगरी में आता है। इसे 21 डिग्री से 27 डिग्री के बीच का टेम्परेचर चाहिए होता है, यानी कि मॉडरेट टेम्परेचर में इसे उगाया जाता है और ये ओल्ड ओलिवियल सॉइल में काफ़ी अच्छा ग्रो होता है। अब हम पढ़ते हैं टाइप्स ऑफ क्रॉप्स की अगली कैटेगरी को जो कि है फूड क्रॉप्स। तो पहला क्रॉप जिसके बारे में हमें पढ़ना है वो है शुगर केन। तो शुगर केन मोस्टली ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन्स में उगाया जाता है और sugar cane hot and humid conditions में अच्छा ग्रो होता है और इसे 21 डिग्रीज टू 27 डिग्री सेल्सियस के बीच में टेम्परेचर चाहिए होता है। जिस एरिया में 75 centimetre to 100 centimetre of rain annually होता है उस रीजन में शुगर केन अच्छा ग्रो होता है। शुगर केन अलग अलग टाइप ऑफ सॉइल में भी अच्छा ग्रो कर जाता है और शुगर केन को ग्रो करने के लिए बहुत ही ज़्यादा हाई मैनुअल लेबर का ज़रूरत पड़ता है। हमारा कंट्री पूरे वर्ल्ड में शुगर केन का सेकंड हाईएस्ट प्रोड्यूसर है ब्राज़ील के बाद। और शुगर केन को मोस्टली यूज़ किया जाता है शुगर बनाने में, गुड़ बनाने में यानी कि जैगरी बनाने में और मोलासेस बनाने में। हमारे कंट्री में sugar mostly UP, Maharashtra, Karnataka, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Bihar, Punjab और हरियाणा में उगाया जाता है। अगला फूड क्रॉप जिसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं वो है ऑयल सीड्स, यानी कि ऐसे सीड्स जिसमें से तेल निकाला जाता है, जैसे कि groundnut, rapeseed, coconut etcetera. India में mostly groundnut, mustard, coconut, sesame, soybean, cotton, linseed और सनफ्लावर के ऑयल निकाले जाते हैं और इन ऑयल्स का मोस्टली सोप्स, कॉस्मेटिक्स और ऑइंटमेंट्स बनाने में यूज़ होता है। और ग्राउंडनट जो है वो एक खारिफ टाइप का क्रॉप है और लिनसीड और मस्टर्ड राबी क्रॉप है और सीसम नॉर्थ इंडिया में खारिफ क्रॉप के अंडर आता है, वहीं साउथ इंडिया में राबी क्रॉप के अंडर आता है। और जो कैस्टर सीड्स हैं वो दोनों राबी और खारिफ वाले सीजन में ग्रो किए जाते हैं। अब अगला फूड क्रॉप जिसके बारे में हम पढ़ना है वो है टी यानी कि चाय। और चाय को जो है वो ब्रिटिशर्स के द्वारा हमारे कंट्री में इंट्रोड्यूस किया गया था। ब्रिटिशर्स के आने से पहले हमारे कंट्री में चाय का नामो निशान नहीं था और ना ही हमारे कंट्री में चाय की कभी खेती हुआ करती थी। ये मोस्टली ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल वाले क्लाइमेट में उगाया जाता है। और टी की खेती के लिए बहुत ही वेल फर्टाइल और ड्रेन्ड सॉइल चाहिए होता है जो कि हमस और ऑर्गेनिक मैटर में रिच हो। और टी बुशेस को वार्म और मॉइस्ट फ्री क्लाइमेट चाहिए होता है, वो भी पूरे साल। और टी को उगाने की जो इंडस्ट्री है वो बहुत ही लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री है और इसमें बहुत ही हाई स्किल्ड लेबर्स की ज़रूरत पड़ती है। और टी को जो है वो टी गार्डन्स में ही प्रोसेस किया जाता है ताकि उसकी फ्रेशनेस बरकरार रहे। और टीज़ हमारे कंट्री में मोस्टली आसाम, दार्जिलिंग, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु, केरला, हिमाचल प्रदेश और मेघालय में उगाए जाते हैं।
और हमारा कंट्री इंडिया टी का भी सेकेंड हाईएस्ट प्रोड्यूसर है चाइना के बाद। और फोर्थ फूड क्रॉप जिसके बारे में हमें पढ़ना है वो है कॉफ़ी। और इंडिया जो है वो पूरे वर्ल्ड का 3.5% कॉफ़ी प्रोड्यूस करता है। और हमारा कंट्री कॉफ़ी की अच्छी क्वालिटी के लिए भी पूरे वर्ल्ड में जाना जाता है। इंडिया में कॉफ़ी का एक वेराइटी होता है जिसका नाम है अरेबिका, जो इनिशियली यमन से लाया गया था हमारी कंट्री में, पर अब उसका हमारी कंट्री में अच्छा प्रोडक्शन होता है और पूरे वर्ल्ड में उसका डिमांड है। अरेबिका कॉफ़ी का जो कल्टीवेशन है वो बाबा बुडान हिल्स में शुरू हुआ था और अब इसे नीलगिरी हिल्स में भी, जो कि कर्नाटका, केरला और तमिलनाडु वाले एरियाज में है, उनमें भी उगाया जाता है। अब हम पढ़ते हैं हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स के बारे में। फ्रूट और वेजिटेबल्स का जो प्रोडक्शन होता है, जहाँ फ्रूट और वेजिटेबल्स उगाए जाते हैं उसी को हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स बोलते हैं। और इंडिया जो है वो सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है फ्रूट्स और वेजिटेबल्स का चाइना के बाद। हमारे कंट्री में कुछ सबसे ज़्यादा ग्रो होने वाले फ्रूट्स हैं और वो किन किन स्टेट्स में उगाए जाते हैं वो भी हम एक एक करके जान लेते हैं। जैसे कि मैंगोज हमारी कंट्री में सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस होने वाला फ्रूट है और इसे मोस्टली महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, यूपी और वेस्ट बंगाल में उगाया जाता है। दूसरा है ऑरेंज, इसे नागपुर और चीरापूंजी वाले एरियाज में उगाया जाता है। तीसरा बनाना, जो कि केरला, मिजोरम, महाराष्ट्र, तमिलनाडु और लीची और गुआवा जैसे जो फल हैं वो यूपी, बिहार में उगाए जाते हैं। और पाइनएप्पल जो है वो मेघालय में उसकी खेती की जाती है। ग्रेप्स यानी कि अंगूर की खेती आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा होती है। और ठंडे एरियाज में उगने वाले जितने भी फल हैं जैसे कि एप्पल, पियर्स, एप्रिकॉट्स और वॉलनट्स, वो जम्मू एंड कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में उगाए जाते हैं। इंडिया जो है वो पूरे वर्ल्ड का 13% सब्जी उगाता है। और हमारे कंट्री में जिन वेजिटेबल्स की सबसे ज़्यादा खेती होती है वो है पीस यानी कि मटर, कॉलीफ्लावर, ऑनियन, टमाटोज, ब्रिंजल और पोटैटो। तो हम बात कर लेते हैं नॉन फूड क्रॉप्स की, यानी कि जिन क्रॉप्स को हम कंजम्पशन के लिए नहीं यूज़ करते हैं बल्कि उनसे कुछ प्रोडक्ट बनाया जाता है जो कि हमारे डेली यूज़ में काम आते हैं, जैसे कि रबर। और रबर जो है वो एक इक्वेटोरियल क्रॉप है, यानी कि इक्वेटर के पास वाले जितने भी रीजन्स हैं उनमें उगाए जाते हैं, क्योंकि रबर को उगाने के लिए स्पेशल कंडीशंस चाहिए होते हैं और ये मोस्टली ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन्स में इनकी खेती होती है। रबर की खेती करने के लिए मॉइस्ट और ह्यूमिड क्लाइमेट चाहिए होता है और इसमें सबसे ज़्यादा रेन की रिक्वायरमेंट होती है, जिसमें more than 200 centimetre of rain per year और 25 डिग्री सेल्सियस चाहिए होता है टेम्परेचर। और रबर जो है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल रॉ मटेरियल है और इंडिया की रैंकिंग पूरे वर्ल्ड में फोर्थ है रबर की प्रोडक्शन में। और हमारे कंट्रीज़ के जिन एरियाज़ में रबर को उगाया जाता है वो है Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Andaman and Nicobar islands, और मेघालय के गारो हिल्स में भी रबर की खेती होती है। तो नॉन फूड क्रॉप में जो अगले क्रॉप जिसके बारे में हमें पढ़ना है वो है फाइबर क्रॉप्स। तो फाइबर क्रॉप्स क्या होते हैं? जिन भी क्रॉप से ऐसा मटेरियल ऑब्टेन किया जाता है जिन्हें कपड़े बनाने में या फिर बैग्स बनाने में यूज़ किया जाता है, उन्हें हम फाइबर क्रॉप्स बोलते हैं। जैसे कि कॉटन हो गया, सिल्क हो गया, जूट हो गया, ये सारे फाइबर क्रॉप्स की कैटेगरी में आते हैं। तो हम एक एक करके हर एक क्रॉप को समझने की कोशिश करेंगे और ये जानेंगे कौन सा क्रॉप्स कैसे उगाया जाता है और हमारी कंट्री के कौन कौन रीजन्स में उगाया जाता है। तो हमारे कंट्री में ग्रो होने वाले जो मेजर फाइबर क्रॉप्स हैं वो है कॉटन, जूट, हेम्प और सिल्क। और सिल्क जो है वो सिल्क वॉर्म्स के ककून से ऑब्टेन किया जाता है और silk worm mostly mulberry leaves के ऊपर फीड करते हैं। हम सिल्क वॉर्म से सिल्क को ऑब्टेन करते हैं और सिल्क वॉर्म से जो सिल्क ऑब्टेन करने का जो प्रोसेस है, यानी कि सिल्क फार्मिंग का जो प्रोसेस है, उसे हम सेरिकल्चर बोलते हैं। तो सिल्क एनिमल से ऑब्टेन किया जाता है, यानी कि सिल्क वॉर्म से ऑब्टेन किया जाता है। तो अब हम ऐसे फाइबर्स के बारे में पढ़ते हैं जो कि प्लांट से ऑब्टेन किए जाते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे कॉटन के बारे में। तो इंडिया जो है वो कॉटन का वर्ल्ड में one of the highest producers है और इंडिया सेकंड नंबर पे आता है कॉटन प्रोडक्शन में चाइना के बाद। और कॉटन ब्लैक सॉइल में बहुत अच्छे से ग्रो होता है जो कि इंडिया में डेक्कन प्लेटू वाले रीजन में पाए जाते हैं। यानी कि कॉटन की खेती हमारे कंट्री में मोस्टली डेक्कन प्लेटू वाले रीजन में ज़्यादा की जाती है। कॉटन को ग्रो करने के लिए लाइट रेन, हाई टेम्परेचर और 210 डेज ऑफ सनलाइट चाहिए होता है, यानी कि 210 ऐसे दिन जो बिल्कुल ही ब्राइट हो और अच्छा सनलाइट हो और उसमें बिल्कुल भी ठंडा, धुंध इस टाइप का मौसम नहीं आना चाहिए, तब जाके कॉटन बिल्कुल अच्छे से ग्रो करता है। और कॉटन खरीफ क्रॉप की कैटेगरी में आता है और इसे ग्रो करने में 6 से 8 महीने का समय लगता है। और हमारे कंट्री के किन किन स्टेट्स में कॉटन को ग्रो किया जाता है, तो वह है महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, पंजाब, हरियाणा और यूपी। तो अब बात कर लेते हैं जूट की। तो जूट को गोल्डन फाइबर के नाम से भी जाना जाता है और जूट को ग्रो करने के लिए बहुत ही फर्टाइल और वेल ड्रेन्ड सॉइल चाहिए होता है, यानी कि जिन एरियाज में अच्छी बारिश होती है उन एरियाज में जूट को ग्रो किया जाता है। और हमारे कंट्रीज में मोस्टली जूट वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, मेघालय इन रीजन्स में ग्रो किया जाता है। और जूट के क्या क्या यूजेज होते हैं वो अब हम जानते हैं। तो पहला यूज जूट का यह है कि उन्हें गनी बैग्स बनाने में यूज़ किया जाता है, यानी कि जिन बैग्स में तुम देखे हो कि आलू, प्याज ये सारी चीज़ें रखी जाती हैं, इनको गनी बैग्स बोलते हैं और वो मोस्टली जूट के ही बने होते हैं। और जूट से कारपेट्स बनाए जाते हैं और कुछ आर्टिफैक्ट्स भी बनाए जाते हैं जिनसे तुम घरों को डेकोरेट कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें जूट से बनाई जाती हैं। जूट कॉस्टली होता है, इसलिए मार्केट में आजकल सिंथेटिक फाइबर्स आ गए हैं और इस कारण से आजकल जूट का प्रोडक्शन कम हो रहा है। पहले जो बैग जूट के बनाए जाते थे, आजकल वो सिंथेटिक मटेरियल के यानी कि प्लास्टिक वगैरह से बनाए जाने लगे हैं।
इसलिए जूट की इंडस्ट्री को आजकल बहुत ही ज़्यादा लॉस हो रहा है।
तो अभी सुधांशु भैया ने तुम सबको बताया कि रबी, खरीफ और जायद क्रॉप क्या होते हैं। उसके बाद उन्होंने समझाया कि ग्रेन क्रॉप, फूड क्रॉप और नॉन फूड क्रॉप क्या होते हैं। उसके कई सारे एग्जाम्पल्स थे, उन्हें अच्छे से एक्सप्लेन किया। अब हम लोग देखते हैं कि हमारा अगला टॉपिक क्या होने वाला है। तो अब जो हमारा अगला टॉपिक है ना, उसका नाम है टेक्नोलॉजिकल एंड इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स। मतलब इतने सालों में agriculture में क्या क्या रिफॉर्म्स आए हैं, क्या क्या चेंजेस आए हैं, क्या क्या इनोवेशन हुआ है, गवर्नमेंट ने क्या किया है, किसानों ने क्या किया है, ये सब हम जानेंगे। तो सबसे पहले हम लोग लैंड रिफॉर्म के बारे में बात करते हैं। तो agriculture को बढ़ावा देने के लिए गवर्नमेंट ने जमींदारी सिस्टम को खत्म कर दिया है। इस सिस्टम में क्या होता था, जो जमींदार होते थे बड़े बड़े, वो किसानों से फ्री में काम करवाते थे या फिर बहुत ज्यादा कम वेजेस देते थे और उन्हें एक्सप्लॉइट भी किया जाता था। गवर्नमेंट ने एक लॉ पास किया जिस सिस्टम के अकॉर्डिंग अब कोई भी जमींदार ऐसा नहीं कर पाएगा। इन शॉर्ट तुम लोग यही समझो कि गवर्नमेंट ने जमींदारी सिस्टम को अबॉलिश करवा दिया। और तुम्हें तो पता ही होगा कि कई सारे रीजंस में फील्ड को कंसोलिडेट भी कर दिया गया। मतलब वो जो फील्ड्स है ना, अब वो बिकाऊ नहीं होगी और वहां पे सिर्फ किसान खेती करेंगे। इन शॉर्ट तुम समझ सकते हो कि कुछ फार्मर्स को फील्ड दिया गया काम करने के लिए, और ये जो प्लान था ना, ये 5 साल के लिए था। तो ये तो था लैंड रिफॉर्म। अब हम लोग पढ़ेंगे agriculture रिफॉर्म। ये रिफॉर्म बेसिकली 1960 से 1970 के बीच में आया और इसका मेन कारण था green revolution and white revolution. तुम स्क्रीन पे देख ही पा रहे होगे। इससे इंडियन agriculture में बहुत ज्यादा बूस्ट मिला था। फिर तीसरा आता है लैंड डेवलपमेंट प्रोग्राम। इसमें दो तरह के रिफॉर्म आए, वही इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म और टेक्निकल रिफॉर्म। इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म में क्या किया गया? इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म में किसानों को क्रॉप इंश्योरेंस दिया गया। अगर किसी भी कारण अगर ड्रॉट आता है, फ्लड आता है, साइक्लोन आता है या कोई फायर या डिजीज के कारण उनका क्रॉप बर्बाद हो जाता है, तो इस केस में किसानों को इंश्योरेंस मिलेगा। मतलब उनके जो पैसे लगे हैं ना, वो उन्हें वापस मिल जाएंगे, उनका कोई भी नुकसान नहीं होगा। साथ ही साथ ग्रामीण बैंक, कोऑपरेटिव सोसाइटी और भी कई तरह के बैंक सेटअप किए गए जो सिर्फ किसानों को ही लोन देते थे। और इनका मेन काम यही था कि किसानों को लो इंटरेस्ट रेट्स में लोन प्रोवाइड किया जाए। ये तो था इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स जो कि लैंड डेवलपमेंट प्रोग्राम के अंदर था। अब हम लोग टेक्निकल रिफॉर्म देख लेते हैं। किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड और एक्सीडेंटल इंश्योरेंस स्कीम भी प्रोवाइड किया गया। ये तुम्हारा टेक्निकल रिफॉर्म के अंदर आ जाएगा। वैसे गवर्नमेंट ने एक और काम किया है, एडिशनल पॉइंट है, याद कर लो, अगर 5 मार्क्स में आता है तो थोड़ा बढ़ा चढ़ा के लिखना पड़ता है। तो गवर्नमेंट ने मिनिमम सपोर्ट प्राइस सेटअप किया है और साथ ही साथ एक परमानेंट प्राइस भी फिक्स किया है इंपोर्टेड क्रॉप्स के लिए, ताकि जो क्रॉप्स बाहर कंट्री से इंपोर्ट किए जा रहे हैं इंडिया में, मतलब बाहर कंट्री से इंडिया में लाए जा रहे हैं, उनका प्राइस इंडिया में उगाए गए क्रॉप से ज्यादा कम ना हो। अगर ऐसा होता है तो इंडिया में ज्यादातर लोग सस्ते प्रोडक्ट्स ही खरीदेंगे। तो तुम ही सोचो ना, तुम सस्ते सब्जी ही खरीदोगे ना।
अगर इंडिया में शिमला मिर्च मिल रहा है जो कि 50 रुपए किलो है और वहीं इंपोर्ट करके शिमला मिर्च लाया जा रहा है जो कि 30 रुपए किलो है, तो तुम क्या खरीदोगे? ऑफ कोर्स तुम 30 रुपए किलो वाला खरीदोगे। अब इससे क्या होगा? इससे इंडिया में जो किसान है उनको नुकसान होगा। तो इसलिए गवर्नमेंट ने इंपोर्टेड क्रॉप्स के लिए एक फिक्स प्राइस रखा है, जिसके कारण इंडिया के किसानों को भी ज्यादा नुकसान ना हो। अब हम लोग जल्दी से हमारे लास्ट टॉपिक को पढ़ लेते हैं। वैसे यहाँ से तुम्हारे एग्जाम्स में क्वेश्चन आने के चांसेस कम है, छोटा सा टॉपिक है, पढ़ लो। वो है contribution of agriculture in Indian economy, employment and output. तो देखो, ये तो हम सबको पता है कि जो agriculture है ना वो स्टार्टिंग से इंडिया का बैकबोन रहा है। और अगर हम लोग इंडिया की जीडीपी की बात करें तो 2010 और 11 में 52% ऑफ इंडियन जीडीपी जो था ना वो सिर्फ agriculture से ही आता था। मतलब इंडिया के more than half population agriculture में इन्वॉल्व है। तो यही था तुम्हारा last topic. I hope so तुम्हें समझ में आ गया होगा। तो अगर तुम्हें agriculture चैप्टर का एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो और तुमसे मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।